Friends, welcome to Achieve JRF by Jyoti Garg. अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारे एक्साइटिंग कोर्सेज आप लोग के लिए आने बाकी हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का लेसन। आज के लेसन में हम ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर में आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। तो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम पढ़ने वाले हैं attitude formation and change. Work related आपकी क्या-क्या तरीका रहता है, आपका बिहेवियर कैसा रहता है वर्क रिलेटेड, सेटिस्फेक्शन क्या होता है, आज हम उसके बारे में जानेंगे। और साथ ही साथ हम जानेंगे कि लर्निंग क्या होता है और उसके कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का लेसन। सबसे पहले जानेंगे कि Attitude Formation कैसे होता है और उसमें क्या-क्या चेंजेस आते हैं, ठीक है। तो जो इंडिविजुअल एटीट्यूड होता है, ठीक है, वो क्या है हमारा रिपीटेटिव जो हम काम करते रहते हैं पर्सनल लेवल पे, उसके आइडियाज़ के बेसिस पे हम कौन-कौन से लोगों से मिल रहे हैं, एटीट्यूड उसके बेसिस पे क्या होता है हमारा बिल्ड होता है, ठीक है। और ये क्या है, ये लर्न भी होता है बेसिकली, ठीक है, और ये सिचुएशन के बेसिस पे रहता है। मान लीजिए कि जब आप छोटे थे तब आपने क्या है, आपको नहीं पता होता है कि गर्म पानी कौन सा है, ठंडा पानी कौन सा है, तो आपके एक्सपीरियंस के बेसिस पे जब आपका हाथ जलता है तब आपको पता चलता है कि हाँ ये जो पानी है वो गर्म पानी है, ठीक है। इसी तरीके से मैंने आपको लास्ट टाइम एग्जांपल दिया था कि अगर हमारे घर पे कोई पॉट क्लीन करने आता है तो हम क्या करते हैं कि उससे बच-बच के चलने की कोशिश करते हैं कि, कि अगर हमने ज़रा सा भी टच कर लिया तो हमारे हाथ में जर्म्स ना आ जाएं या हमारी बॉडी में उनके जर्म्स ना आ जाए। तो ये क्या है, ये सारी चीज़ें हम लोग अपने बचपन से देखते आ रहे होते हैं, इस वजह से हमारा एटीट्यूड ऐसा बन जाता है, हमारी थिंकिंग ऐसी बन जाती है, ठीक है। इसी तरीके से एटीट्यूड को क्या है, हम चेंज भी कर सकते हैं। अब आप बोलोगे मैम एटीट्यूड कैसे चेंज करेंगे? जब हमारे पास कोई नई इन्फॉर्मेशन आती है तब हम उस एटीट्यूड को चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए कि, अ, जो नए एम्प्लॉय होते हैं, ठीक है, जिन्होंने अभी-अभी काम करना शुरू किया है, तो क्या होता है, जाहिर सी बात है उनके पास इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होता है और जो कंपनीज होती हैं वो आपको इतनी जल्दी हायर नहीं करती हैं। क्यों नहीं हायर करती हैं, क्या वजह होती है? वजह ये होती है कि उनके माइंड में एक नेगेटिव एटीट्यूड बना हुआ होता है कि यार ये तो नया-नया आया है, एक साल काम सीखने के बाद क्या है चला जाएगा, यहाँ पे कंपनी में काम करेगा ही नहीं। तो आप अगर देखोगे जो भी मैनेजर आपको नया-नया रखता है, ठीक है, वो आपके ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होता है, उस समय आपके ऊपर वर्कलोड डालता है, लेकिन आपको क्या है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ नहीं देता है इतनी ज़्यादा, मतलब आपके पास इतनी ज़्यादा अथॉरिटी नहीं होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, अथॉरिटी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि आपके पास क्या है, इतना एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन जब आप धीरे-धीरे उस कंपनी के अंदर वर्क करते चले जाते हैं एज अ न्यू पर्सन, तो उसको रियलाइज़ होता है कि हाँ ये पर्सन जो है टैलेंटेड भी है और इसका जो एटीट्यूड है काम के प्रति वो पॉजिटिव है, ठीक है। तो क्या होता है, वो जो मैनेजर होता है धीरे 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 आपके प्रति क्या है आपको और इन्फॉर्मेशन शेयर करना शुरू कर देता है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, हमारा Attitude Change हो गया है धीरे धीरे उन न्यू एम्प्लॉयज़ के प्रति। चलिए नेक्स्ट मैंने आपको बोला था कि मैं आपको वर्क रिलेटेड एटीट्यूड बताऊंगी, ठीक है। तो वर्क रिलेटेड एटीट्यूड क्या होता है, ये मोस्टली डिपेंड करता है काफ़ी सारी चीज़ों पे, जैसे कि आपकी सैलरी हो गई, प्रमोशन एबिलिटीज़ पॉसिबिलिटीज़ हो गई, सुपीरियर फ्रिंज बेनिफिट्स, फूड जो आपको मिल रहा है कैंटीन में, यूनिफॉर्म कैसी है, उन चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा क्या है एटीट्यूड इश्यूज रहते हैं। आपने देखा होगा कि जिस पर्सन की सैलरी आपकी सैलरी से हाई है, ठीक है, तो वो किस तरीके से आपके साथ ऐसे बिहेव करेगा, चाहे आप दोनों आपस में फ्रेंड्स भी हों, लेकिन वो फिर भी कहीं ना कहीं ऐसे आपके ऊपर सुपीरियर फील करवाएगा आपको कि मैं तुमसे ज़्यादा कमाता हूँ, या फिर कहीं ना कहीं आपको क्या है नीचा दिखाने की कोशिश करेगा। वो क्या है, वर्क रिलेटेड एटीट्यूड है। और इसी तरीके से अगर कोई भी पर्सन जो है जॉब सेटिस्फाइड है, ठीक है, जिसको काम करने में मज़ा आता है और जो क्या है हर समय पसंद करता है, उस वो क्या होगा, छुट्टियां कम करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन में टाइम स्पेंड करना पसंद करेगा। वहीं जिस एम्प्लॉय को पसंद नहीं होगी वो ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे वो सेटिस्फाई फील नहीं करेगा, वो जा जा के दूसरी डेस्क के ऊपर क्या करेगा, दूसरे कोवर्कर्स को डिस्टर्ब करेगा, उनको बोलेगा यार क्या तुम इस कंपनी के अंदर काम करते हो, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आता। खुद भी फ्रस्ट्रेट होगा और दूसरों को भी फ्रस्ट्रेट करेगा, खुद भी स्ट्रेस रहेगा और अपना स्ट्रेस दूसरे वर्कर्स को भी बांटता फिरेगा। वेयर एज जो कि एक सेटिस्फाइड हमारा वर्कर रहेगा, वो अपने काम के प्रति क्या है खुद भी खुश रहेगा और अपने आसपास के वातावरण को भी खुशनुमा बना के रखेगा। इसका जो सीधा-सीधा इन्फ्लुएंस होता है वो ऑर्गेनाइजेशनल फैक्टर्स के थ्रू भी जाता है, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन की ये जिम्मेदारी है कि वो एम्प्लॉयज़ को क्या है सेटिस्फाई रखें। अब वो एम्प्लॉय को सेटिस्फाई कैसे कर सकते हैं, अपनी पे पॉलिसी के थ्रू, प्रमोशन उनको टाइम टू टाइम मिलती रहे, पॉलिसीज अपने प्रोसीजर्स ऐसे बनाए कंपनी के अंदर और कि जो एम्प्लॉयज़ हैं वो अपने आइडियाज़ शेयर कर सकें, उनके दिमाग में जो चीज़ें आ रही हैं वो आपको ईजिली बता सके, वर्किंग कंडीशन ऐसा हो, ठीक है। ग्रुप फैक्टर्स बनाए जाएं, जो मैनेजर्स हैं, जो आपके कोवर्कर्स हैं, जो आपके सुपीरियर हैं, उनके साथ क्या है आपके रिलेशंस अच्छे हों, आप उनके साथ क्या है अपनी दिल की बात शेयर कर सकें। दिल की बात ये नहीं कि मैं अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने गया था, वो नहीं। ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो आपको डिफ़िकल्टीज फेस करने के लिए मिल रही हैं, जो काम आपको दिया गया है आप उसके अंदर कितने अच्छे से परफॉर्म कर पा रहे हैं, कहीं पे कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आप डायरेक्टली जाके पूछ सकें कि मुझे यहाँ पे इस काम को करने में प्रॉब्लम आ रही है, मैं किस तरीके से इस काम को करूँ। इतनी क्लैरिटी होनी चाहिए आपकी एम्प्लॉयर में और एम्प्लॉय में, ठीक है। तो ये उसके अलावा क्या है, इंडिविजुअल नीड्स आ जाती हैं, ठीक है, उनको भी हमें सेटिस्फाई करना होता है।
इंडिविजुअल नीड्स अगर हमारी फुलफिल रहती हैं, ठीक है, तो जाहिर सी बात है एम्प्लॉयर सेटिस्फाई रहेगा, यानी कि मेरे को इतने पैसों की ज़रूरत थी और ये कंपनी जो है इतने पैसे मुझे प्रोवाइड कर रही है। काफ़ी सारे एम्प्लॉयज़ मैंने देखे हैं कि जो डिमांड करते हैं कि ठीक है हमारी जो रिक्वायरमेंट है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ हमें सालाना क्या नाम मंथली मिलने चाहिए, और उन्हें फिफ्टी थाउजेंड अगर मंथली मिल रहे हैं, ठीक है, तो और ये जो अमाउंट उन्हें मिल रहा है और कहीं नहीं मिल रहा है, तो जाहिर सी बात है वो आपकी कंपनी को छोड़ के कहीं नहीं जाने वाले हैं। तो अगर एम्प्लॉय सेटिस्फाई होगा तो जाहिर सी बात है वो आपकी कंपनी को जल्दी से छोड़ के नहीं जाएगा और ज़्यादा छुट्टियाँ नहीं लेगा। और इसी का उल्टा है, अगर वो डिससेटिस्फाइड होगा तो वो और जगहों पे अपनी एप्लीकेशन डालता फिरेगा, इस कंपनी के अंदर डाल देता हूँ, उस कंपनी के अंदर डाल देता हूँ, और वो छुट्टियाँ लेता रहेगा। नेक्स्ट है हमारा लर्निंग। अब हम जानेंगे कि लर्निंग क्या चीज़ होती है। लर्निंग जो होती है हमारी साइकोलॉजिकल एक प्रोसेस है ह्यूमन बिहेवियर का, जो कि क्या है एक परमानेंट चेंज लेकर आता है आपके बिहेवियर के अंदर। और ये चेंज आता कैसे है, ये हम बिल्ड कैसे करते हैं, हमारे एक्सपीरियंस के थ्रू, हमारी प्रैक्टिसेस के थ्रू। यहाँ पे इस डेफिनेशन में जो मैंने पर्पल लाइन में आपको दिखाई है, इसके अंदर चार बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप वो समझ लेते हो तो आपकी लर्निंग की जो थिंकिंग है वो पूरी की पूरी आपकी क्लियर हो जाएगी, वो डेफिनेशन आपकी पूरी क्लियर हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि जो लर्निंग होती है वो चेंज लेकर आती है आपके बिहेवियर में। अब चेंज का मतलब ये नहीं है कि वो कुछ अच्छा ही चेंज लेकर आएगी, ठीक है। कई बार क्या है कुछ बुरी आदतें भी, स्टीरियोटाइपिंग टाइप की आदतें भी हम अडॉप्ट कर लेते हैं, वो भी हम लर्न कर लेते हैं। जैसे कि जब हम छोटे होते हैं, ठीक है, तब हमें अच्छा लगता है दूसरों की हेल्प करना, हम चीज़ें उठा उठा के लेकर जाते हैं, हमें अप्रिसिएशन वगैरह मिलती है, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होना शुरू होते हैं, स्कूल से कॉलेज में जाना जब शुरू होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को क्या है सिगरेट पीने की, स्मोकिंग की हैबिट लग जाती है, ड्रिंकिंग की हैबिट्स लग जाती हैं। तो क्या ये अच्छी हैबिट्स हैं? नहीं है। लेकिन क्या है हम टशन दिखाने के चक्कर में कि हाँ देखो मैं कर सकता हूँ, उसके चक्कर में क्या है ये हैबिट्स हम लर्न कर लेते हैं कहीं ना कहीं, ये कहीं ना कहीं हमारे बिहेवियर में चेंज लेकर आती है। स्टीरियोटाइपिंग, स्टीरियोटाइपिंग के अंदर जैसे कि मैं आपको पहले भी एग्जांपल दे चुकी हूँ कि जो हमसे लोअर तबके के हैं, ठीक है, उनके साथ हम बहुत बुरी तरीके से बिहेव करने लग जाते हैं, जबकि जब हम छोटे होते हैं तब हम उन्हीं के पीछे पीछे घूम रहे होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्या है, the behaviour change must be relatively permanent. अब जो भी चेंज हमारे बिहेवियर के अंदर आया है वो क्या है, ज़रूरी होना चाहिए कि वो परमानेंट हो, क्योंकि टेम्पररी अगर कोई चेंज आता है तो उसे हम पार्ट ऑफ लर्निंग नहीं मानते हैं, ठीक है। जैसे कि permanent change in the sense कि हमको स्टार्टिंग में जब हम स्कूल जाना शुरू होते हैं हमें नहीं पता होता है कि टू प्लस टू जो है फोर होता है, लेकिन अब हमने ये सीख लिया है, हमसे अब कोई भी पूछेगा कि टू प्लस टू क्या होता है, हमें पता है कि ये फोर होता है, ठीक है। लेकिन अब हमसे अगर कोई पाइथागोरस थ्योरम पूछ ले तो काफ़ी सारे लोगों को याद होगी, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स भी होंगे जिन्हें नहीं याद होगी, ठीक है। काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स ऐसे होंगे जो हमने पढ़े होंगे लेकिन हमें याद नहीं है। संस्कृत उनमें से एक है, मुझे थोड़ी बहुत अभी भी याद है, ठीक है, लेकिन उसको हम पार्ट ऑफ लर्निंग नहीं बोलेंगे क्योंकि वो हमारे बिहेवियर के अंदर कहीं पे भी चेंज नहीं लेकर आ रही है। अब हम जो बात कर रहे हैं बिहेवियरल चेंज की, वो कैसे होगा? वो होगा हमारी प्रैक्टिस के थ्रू और एक्सपीरियंसेस के थ्रू, ठीक है। जैसे कि हम मैथ्स करते थे तो मैथ्स में काफ़ी सारे ऐसे फॉर्मूलेज होते थे जो हमें नहीं याद हैं, ठीक है, लेकिन जिस फॉर्मूले को हम सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करते थे, जैसे कि A A square plus B square कितना होता है, ठीक है, A square plus B square is equals to two A B होता है जब हम ब्रैकेट के अंदर करते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर जब हम करते हैं तो वो A square plus B square is equals to two A B होता है, ठीक है। तो इसकी हमने ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस की भी है, तो क्या है ये हमें हमें याद है, क्यों? क्योंकि हमने इसकी प्रैक्टिस की भी है। ऐसे ही गर्म पानी ठंडा पानी हमें बचपन में नहीं पता, हमने अपना हाथ जला के देखा है, हमने खुद एक्सपीरियंस किया है, तो हमें वो चीज़ याद है, हमें पता है, ठीक है। तो इसी तरीके से जो प्रैक्टिस और जो हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, जब हम उसको क्या है याद रख पाते हैं, तब हम उसे क्या बुलाते हैं, लर्निंग। चलिए अब हम इसके कंपोनेंट्स भी देख लेते हैं कि क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं। बेसिकली इसके अंदर जो है फाइव कंपोनेंट्स आते हैं। सबसे पहला है हमारा ड्राइव, देन आता है हमारा क्लू स्टिमुलाई, देन हमारा आता है रिस्पॉन्स, उसके बाद है हमारा reinforcement and last but not the least retention. तो इन सभी के बारे में मैं जो है आपको अपनी नेक्स्ट लेसन में बताने वाली हूँ, तो उसे देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। लेसन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ, ताकि आपके लिए मैं और भी ऐसे इंटरेस्टिंग लेसन्स लेकर आती रहूँ। तो फ्रेंड्स अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए keep learning, keep sharing. Thank you so much friends.